हाँ आप में से सभी इन सभी ड्राइब फूर्ट्स का नाम आवस्य सुना होगा तथा इसे खाया भी होगा परन्त ये कहां होते हैं उसकी जानकारी आज की इस वीडियो में मैं देने जा रहा हूँ ये है काजू का प्रारंबिक स्टेच आज के वीडियो में काजू के पेंड के बारे में उसकी जानकारी मैं दूँगा उसके फल की जानकारी मैं दूँगा काजू जो की बाजार में एक हजार से बारस रुपिया कीलो बिकता है तथा बहुत सारे लोगों के नसीब में यह खाने को नहीं लीखा होता है क्योंकि वो इतने गरीब होते हैं कि इन ड्राइव फूट्स को एफोर्ड नहीं कर सकते हैं काजू का बीच फल से बाहर होता है आप देख सकते हैं यह रहा उसका फूल और यह रहा सुनहरे रंग का चमकदार फल जो इस फूल से निकलता है तथा बाद में पकता है तो पीले या पिंक रंग का मीठा फल में तब्दील हो जाता है इसकी पतियां कठल के पत्ते जैसे होती है आप देख सकते हैं पेंड बहुत बड़ा नहीं होता है बहुत छोटा भी नहीं होता है काजु का पेंड मध्यम आकार का होता है और आसानी से उसके टैनियों को आप छू सकते हैं आप देख सकते हैं इस पेंड को इसके फल को तोड़ने के लिए पेंड पर चड़ने की आउशकता नहीं होती है पत्तियां चमकदार कठल के पत्ते जैसी होती है और फल पीला सुनहरे रंग का चमकदार होता है जिसको पकने के बाद खाया जाता है कच्छा फल नहीं खाया जा सकता क्योंकि ये एसिलिक होता है मुँ में चाले पड़ जाते हैं और उसका बीज जो की फल से बाहर होता है उसे तोल डिया जाता है तथा प्रोसेसिंग करके उसमें से काजू निकाला जाता है काजू निकालने का प्रोसेस बहुत लंबा है और वह टाइम टेकिंग होता है जो हम बाजार में काजू देखते हैं वह काजू मसीन से निकाला हुआ होता है वैसे हथाओड़े से या पत्थर से भी तोड़ कर निकाला जाता है लेकिन ये फल इसमें से जो काजू निकलता है वह साबूत नहीं होता है वो टुकड़े में तबदील हो जाता है काजू उस्नक कटिवंधिये मौसम में होता है जिसको इंगलिस में ट्रॉपिकल क्लाइमेट कहते हैं तथा समुद्र तटिये छेत्रों में यह बहुतायत पाया जाता है भारत की समुद्र तटिये राज जितने हैं उडिसा के पूरी और केरल का समुद्र तटिये छेत्र वहाँ पर यह पेंड बहुत होते हैं और वहां के किसान इसे उगाते हैं एक अनुमान के अनुसार पचास एकड में लगभग दो करोड का काजू निकलता है वीडियो पसंद आए तो लाइक करें वीडियो को आगे देखते रहें गौर से देखे वैसे आप अपने घरों में भी इसे उगा सकते हैं नीचे लटका हुआ जो बीच है उसे 24 घंटा पानी में सोकिंग करने के बाद भीगाने के बाद उसे प्लास्टिक की थैली में लगाया जा सकता है और उसमें से पंद्रह बीच दिनों के बाद काजू का पौधा निकल कर बाहर आता है प्रकृत अनमोल खजाना से भरा हुआ है और प्रकृत के कोने कोने में हम इन अनमोल खजानों को प्राप्त कर सकते हैं देख सकते हैं ये काजू रहा जिसको बाजार में हम खरीदते हैं वीडियो को लाइक करें अपने मित्रों को शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें प्लीज लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब